हलो फ्रेंड्स वेलकम बाक टो माय चानल आज हम बनाने जा रहे हैं बहुती नुट्रीशिस बहुती दिलीशिस सोया चंक्स जिसको सोया बीन नहीं भी पसंद हो वो भी यह बहुत शौक सिखाएगा इसको आप स्नाक्स की तरह साइड वेजीज की तरह सर्फ कर सकते हैं तो च कर्ठ और इमसे थोड़े से मसाले डालेंगे यह मैंने डाला है चिकन मसाला आप चाहें तो गरम मसाला या जो भी सबसी मसाला आप चाहते हैं पो डाल सकते हैं और मैंने डाला यह निमबु का रस अरावंड टू टेबल स्पून मैंने डाला है चात मसाला, नमक , इसमें थोड़ा सा हलदी, लाल मच , आप इसमें चाहे वो सारे मसाले डाल सकते हैं जो कि आपको पसंद मैं तो सही कैसी अदर अजकी फलेवर फुल हो जाएगा है न मैंने इया हलदी भी डाली है कि इससे कलर बहुत अच्छा आता है अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके, मारिनेट करके, इसको मिनमम 30 मिनट कर तो रखना है, अगर आप एक घंचे के लिए रख देंगे तो ज़्यादा अच्छा है, ताकि सोया बीन सारी अपने में फ्लेवर ये अच्छे से ले ले, ये देखिए ये मारिनेट करके आ गया है, और कितना यमी कलर आया है इसका, अब मैंने यहाँ पे तवा लिया है, क्योंकि मेरे को एक फ्लाट सरफिस चाहिए, जिसमें ये अच्छे से रोस्ट हो सके, अच्छा मैं आना आपको एक चीज बताना भूल गई, जो मैंने 50 ग्राम सोया बीन लिया था, उसको मैंने गरम प पकाना नहीं है, क्योंकि ये अल्रेटी पका हुआ है, ये सॉफ्ट है, मेरे को इसको अच्छे से बस रोस्ट करना है, जैसे टिका टाइप होता है उस तरह से, तो मैंने को एक फ्लाट सरफिस चाहिए था, इसमें मैं सारे सोया चंक्स को अलग-अलग करके इसको रोस्ट कर करते करते करेंगे, ये देखिए, ये हमारे सोया बीन नागेट चाहिस बिलकुल तयार है, है ना टेस्टी एन यमी, लग रहे है ना डिलिशिस एंड ट्रस्ट मी, जो नहीं भी खाता वो भी खाएगा, आप ज़रूर बनाएगा और मुझे ज़रूर बताएगा